नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 जून सोमवार सुबह सवा ग्यारह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। 9 जून को प्रधानमंत्री narendra modi के शपथ लेने के साथ ही 18वीं लोकसभा का कामकाज शुरू हो गया। लोकसभा का पहला सत्र 24 जून से शुरू हो रहा है। यह 3 जुलाई तक चलेगा। 10 दिन में कुल 8 बैठकें होंगी। सबसे पहले प्रोटेम स्पीकर भर्तृहरि महताब राष्ट्रपति भवन जाकर शपथ लेंगे। इसके बाद वे सुबह 11 बजे लोकसभा पहुंचेंगे। शुरुआत के 2 दिन यानी 24 और 25 जून को प्रोटेम स्पीकर नए सांसदों को शपथ दिलाएंगे। इसके बाद 26 जून को लोकसभा स्पीकर का चुनाव होगा। 27 जून को राजस्थान का 264वां सत्र शुरू होगा। इसी दिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू लोकसभा राज्यसभा के जॉइंट सेशन को संबोधित करेंगी। इसके बाद प्रधानमंत्री मोदी बोलेंगे। सत्र के आखिरी 2 दिन राष्ट्रपति के अभिभाषण पर सरकार धन्यवाद प्रस्ताव लाएगी और दोनों सदनों में चर्चा होगी। 10 साल बाद पहली बार पीएम मोदी के सामने मजबूत विपक्ष होगा। आने वाले दिनों में पेट्रोल डीजल की कीमतों में गिरावट देखने को मिल सकती है। सरकार पेट्रोल डीजल को जीएसटी के दायरे में लाने पर विचार कर रही है। अगर ऐसा होता है तो पेट्रोल और डीजल की कीमत में 20 रुपये लीटर तक की कमी देखने को मिल सकती है, यानी दिल्ली के हिसाब से इनकी कीमत 75 रुपये लीटर पर आ जाएगी। 22 जून को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने जीएसटी काउंसिल की मीटिंग की। इसमें वित्त मंत्री ने कहा कि केंद्र सरकार पेट्रोल और डीजल को जीएसटी के दायरे में लाने के लिए तैयार है। अब राज्यों को इस बारे में फैसला लेना है। राज्यों को साथ आकर इसकी दरें तय करनी है। छत्तीसगढ़ के सुकमा और बीजापुर बॉर्डर पर रविवार को नक्सलियों ने बड़ी वारदात को अंजाम दिया। सिलगेर और टेकलगुडम के बीच नक्सलियों ने पुलिस फोर्स के ट्रक को आईईडी ब्लास्ट कर उड़ा दिया। प्रारंभिक जानकारी के अनुसार इस ब्लास्ट में 2 जवान शहीद हो गए। मानसून के आगमन के बाद अब कुछ राज्यों में बारिश का सिलसिला शुरू हो गया है। अधिकारियों ने बताया कि रविवार सुबह अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर में बादल फटने से कई जगह भूस्खलन और बाढ़ जैसी स्थितियां पैदा होती जा रही हैं। अधिकारियों ने बताया कि बीते कुछ हफ्तों से अरुणाचल प्रदेश में भारी बारिश हो रही है। हालांकि पिछले 2 दिन में स्थिति में तो सुधार आया है, लेकिन रविवार को बादल फटने से कई इलाकों में भूस्खलन के कारण परेशानियों का सामना करना पड़ा। रेलगाड़ी की यात्रा को सबसे सुखद व आरामदायक माना जाता है। यह यात्रा करने के बाद लोग घरों में बैठकर व मित्रों के साथ अपनी यात्रा का अनुभव साझा करते हैं, जिसमें बताते हैं कि रेलगाड़ी में क्या-क्या सुविधाएं नई आई हैं। रेलगाड़ी की सफाई, प्लेटफॉर्म की व्यवस्था सहित अन्य बातें शामिल होती हैं। अब ऐसे ही रेल यात्रा के वृत्तांत सुनाकर आप पुरस्कार जीत सकते हैं, वह भी दस हज़ार रुपये तक। यह योजना रेलवे की ओर से रेल यात्रा को अधिक बेहतर बनाने के लिए अखिल भारतीय स्तर पर चलाई जा रही है। इस योजना का एक उद्देश्य हिंदी भाषा को बढ़ावा देना भी है। प्रतियोगी अपनी प्रविष्टि 2 प्रतियों में 31 जुलाई तक सहायक निदेशक हिंदी, कमरा नंबर 316, कॉफमो रेल कार्यालय परिसर, तिलक ब्रिज, आईटीओ, नई दिल्ली को भिजवा सकते हैं। राजस्थान में लोकसभा चुनाव के बाद राजस्थान में रिक्त हुए पाँच विधानसभा क्षेत्रों में आगामी उपचुनाव की तैयारी के लिए राजस्थान प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र के लिए चार सदस्यीय समितियों का गठन किया है। राजस्थान प्रदेश congress कमेटी के महासचिव एवं प्रवक्ता स्वर्णिम चतुर्वेदी ने रविवार को कहा कि इन समितियों द्वारा ब्लॉक, मंडल एवं बूथ congress समितियों की बैठक करके क्षेत्र के जमीनी कार्यकर्ताओं के साथ सीधा संवाद किया जाएगा। राजस्थान में चूरू जिले के भानीपुरा थाना क्षेत्र में पुलिस ने खेतों से फसल चोरी करने वाले गिरोह का खुलासा करके तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस अधीक्षक जय यादव ने रविवार को बताया कि घटना के संबंध में 17 जनवरी को रायपुरा निवासी इमी चंद जाट शिकायत प्राप्त हुई थी कि अज्ञात चोर उसके खेत में बने मकान से नरमा चोरी कर ले गया। इस पर पुलिस ने जांच पड़ताल के बाद आरोपी राजकुमार बावरी, सोनू कुमार उर्फ सोनिया बावरी और मदन लाल बावरी को गिरफ्तार करके चोरी की गई फसल के साथ घटना में प्रयुक्त वाहन एवं कृषि यंत्र बरामद कर लिए। राजस्थान में प्री मानसून बारिश का दौर जारी है। रविवार दोपहर करीब दो बजे जयपुर के कुछ इलाकों में तेज बारिश हुई। उदयपुर के सेमारी कस्बे में दोपहर तीन बजकर तीस मिनट पर तेज बरसात हुई। सत्रह जिलों में आंधी बारिश का येलो अलर्ट है। मौसम विभाग ने राजस्थान में अगले दो से तीन दिन तक लगातार बारिश होने का अनुमान जताया है। कोटा और उदयपुर के आसपास के जिलों में अच्छी बारिश होने के आसार हैं। पिछले 24 घंटे के दौरान बाड़मेर, जालोर, जैसलमेर, जोधपुर, पाली, अजमेर, टोंक, भीलवाड़ा, भरतपुर, धौलपुर, उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ और राजसमंद में बारिश हुई। कोटा संभाग में लगातार हो रही बारिश से बरसाती नदियों का जलस्तर बढ़ गया है। दौसा में खरीफ सीजन से पहले बाजार में नकली बीज की बिक्री के मामले सामने आ रहे हैं। इसे लेकर कृषि विभाग भी लगातार कार्रवाई कर रहा है। रविवार को जिले के महवा कस्बे में कृषि विभाग की टीम ने घटिया बाजरे के डेढ़ सौ पैकेट जब्त किए हैं, जिसके खिलाफ पुलिस कार्रवाई के लिए रिपोर्ट दी गई है। अचानक हुई इस कार्रवाई से बीज विक्रेताओं में खलबली मच गई। दरअसल अच्छी गुणवत्ता के खाद बीजों की उपलब्धता को लेकर विधायक राजेंद्र प्रधान को क्षेत्र के किसानों ने ज्ञापन देकर घटिया बीज बेचने वालों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की थी। ऐसे में विधायक के निर्देश पर संयुक्त निदेशक कृषि डॉक्टर प्रदीप कुमार अग्रवाल ने महवा क्षेत्र में अनियमितता करने वाले विक्रेताओं के खिलाफ कार्रवाई के लिए सहायक निदेशक कृषि सुरज्ञान सिंह गुर्जर, कृषि अधिकारी अशोक कुमार मीना व धर्म सिंह गुर्जर की संयुक्त टीम का गठन किया गया।
अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा और जहीर इकबाल आज शादी के बंधन में बन जाएँगे। पहले दोनों की सगाई होगी, फिर रजिस्टर्ड मैरिज करेंगे। इसके बाद शाम को मुंबई के दादर में शिल्पा शेट्टी के रेस्टोरेंट बेस्टियन में रिसेप्शन पार्टी होगी। जहीर के मेकअप आर्टिस्ट राजू नाग ने मीडिया से बातचीत में बताया था कि शादी का पहला कार्ड सलमान खान को गया है। ऐसे में यह बात साफ है कि रिसेप्शन पार्टी में सलमान शिरकत करेंगे। वेब सीरीज हीरा मंडी की पूरी स्टार कास्ट भी रिसेप्शन पार्टी में शिरकत कर सकती है। राजसमंद कलेक्टर डॉक्टर भंवर लाल के निर्देश के बाद जिले के सभी एसडीओ सहित तहसीलदारों ने आंगनवाड़ी केंद्रों पर पहुंचकर व्यवस्थाएँ देखी। कलेक्टर डॉक्टर भंवर लाल के अनुसार निरीक्षण का मुख्य उद्देश्य आंगनबाड़ी केंद्रों की स्थिति, वहां उपलब्ध सुविधाओं और बच्चों को मिलने वाली सेवाओं का जायजा लेना था। निरीक्षण के दौरान आंगनबाड़ी केंद्रों के भवन की स्थिति की जांच की गई, साफ सफाई और स्वच्छता की स्थिति का मूल्यांकन किया गया, बच्चों के खेलने और सीखने के लिए उपलब्ध सुविधाओं का निरीक्षण किया गया। चिकित्सा एवं स्वास्थ्य निदेशालय के एक आदेश ने चिकित्सकों और विभागीय अधिकारियों की नींद उड़ा दी है। कारण कि निदेशालय ने 20 दिन पहले बांसवाड़ा जिले के उन चिकित्सकों की सूची मांग ली जो एक ही स्थान पर बीते तीन या इससे अधिक साल से डटे हैं। हालाँकि विभाग ने यह सूची तैयार कर भेजने में काफ़ी समय लगा दिया। विभाग को दो बार रिमाइंडर भी भेजना पड़ा। सूत्रों के मुताबिक जिले के महात्मा गांधी अस्पताल में कुछ डॉक्टर ऐसे हैं जो राजनीतिक रसूखात के चलते ओपीडी या फिर इमरजेंसी ड्यूटी में यदा कदा ही नजर आते हैं। कमोबेश यही हाल प्रदेश के दूसरे बड़े सरकारी अस्पतालों के हैं। आरपीएससी की ओर से निकाली गई कनिष्ठ रसायनज्ञ के एक पद के लिए ऑनलाइन आवेदन कल यानी 24 जून से कर सकते हैं। इसके लिए लास्ट डेट 23 जुलाई 2024 की रात 12 बजे है। ऑफलाइन आवेदन स्वीकार नहीं किए जाएँगे। शैक्षणिक योग्यता, वर्गवार वर्गीकरण, आवेदन प्रक्रिया और अन्य जानकारी आयोग की वेबसाइट पर देखी जा सकती है। परीक्षा तिथि और केंद्र के बारे में बाद में सूचित किया जाएगा। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से निकाली गई सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग के प्रोग्रामर के पदों पर ऑनलाइन आवेदन प्रोसेस जारी है। सवाई माधोपुर जिले की खंडार उपखंड क्षेत्र में राजस्थान सरकार द्वारा 14 जून को तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती में महिलाओं का आरक्षण 30 प्रतिशत से बढ़ाकर 50 फीसदी करने की पंचायती राज को मंजूरी दिए जाने के बाद बेरोजगार युवाओं में राज्य स्तर के प्रति आक्रोश व्याप्त है। महिला आरक्षण के विरोध में पहले बेरोजगारों द्वारा ज्ञापन रैली की जा रही थी, पर अब बेरोजगार युवाओं द्वारा मुख्यमंत्री तक अपनी बात पहुंचाने के लिए पत्र लिखकर मुख्यमंत्री कार्यालय जयपुर भिजवाए जा रहे हैं।
राजस्थान के bjp के ओर से जनसंघ के संस्थापक डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्मरण अभियान चलाया जा रहा है। भाजपा प्रदेश कार्यालय पर रविवार सुबह इस अभियान की शुरुआत भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और प्रदेश सह प्रभारी विजय राहटकर ने की। इस दौरान एक पेड़ मां के नाम अभियान की भी शुरुआत की। यह अभियान डॉक्टर मुखर्जी की पुण्यतिथि 23 जून से जन्म जयंती 6 जुलाई तक चलाया जाएगा। इस दौरान प्रदेशाध्यक्ष सीपी जोशी से मीडिया ने नीट परीक्षा पर congress के सवाल उठाने पर पूछा तो पूर्ववर्ती सरकार में हुए पेपर लीक मामले पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि कलाम कोचिंग को लेकर कहा कि इसके पीछे कौन है, सुरेश ढाका को गिरफ्तार नहीं होने दिया। यहां तक कि सुरेश ढाका को छुड़ाने के लिए congress सरकार का नेता और पूर्व कानून मंत्री वकील बना। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए SBT News. धन्यवाद।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।